नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की एमलोवास टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है एमलोवास टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और एमलोवास टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे की एमलोवास टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में M.Lovast Tablet को लेना रेकमिंदेड नहीं होता है M.Lovast Tablet का उपयोग हाइपरेटिंशन को ट्रीट करने के लिए किया जाता है यानि जिन व्यक्तियों का बलड ट्रेशर अधिक रहता है उन व्यक्तियों में blood pressure को कम करने के लिए M.Lovast Tablet का उपयोग किया जाता है M.Lovast Tablet blood pressure को कम करती है और दिल का दोरा पढ़ने का और लखवा लगने के रिस्क को कम करती है क्योंकि लंबे समय तक blood pressure अधिक रहने की वजह से kidney failure, heart failure, दिल का दोरा पढ़ने का और लखवा लगने का रिस्क अधिक हो जाता है इसके अलावा लंबे समय तक blood pressure अधिक रहने की वजह से आखों की blood vessel भी damage हो सकती है और आखों की देखने की ध्रिश्टी कम हो सकती है एक normal व्यक्ती का blood pressure 120-80 होता है अगर किसी व्यक्ती का blood pressure उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है तो हम कहर सकते हैं कि उस व्यक्ती का blood pressure ज्यादा है एमलोवास एक brand name है एमलोवास टैबलेट के अंदर salt composition एमलोडीपीन होता है एमलोवास टैबलेट 2.5 mg 5 mg व 10 mg की strength में available है दोस्तों खृपया वीडियो को like करना नग भूलें अब हम discuss करेंगे कि एमलोवास टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है एमलोवास टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है आमतोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में एमलोवास 2.5 mg टैबलेट को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं लेकिन बाद में जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर एमलोवास 5.5 mg टैबलेट या एमलोवास 10.5 टैबलेट को भी दिन में एक बार लेने की सलाह दे सकते हैं एमलोवास टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको एमलोवास टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्तर की सलाह के बिना एमलोवास टैबलेट को नहीं लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की एमलोवास टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में M-Lovas Tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में M-Lovas Tablet की वजह से कुछ सामानने side effects हो सकते हैं. जैसे सिर्दर्ध, शरीर में थकान होना, उल्टी आने का मन होना, पेट में दर्ध और नींद अधिक आना आधी side effects M-Lovas Tablet की वजह से हो सकते हैं. अब हम discuss करेंगे कि M-Lovas Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन conditions में M-Lovas Tablet को लेना recommended नहीं होता है. Blood Pressure को अच्छी तरह से control में करने के लिए, आपको M-Lovas Tablet के साथ-साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए. Smoking नहीं करनी चाहिए, और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए. इसके अलावा Blood Pressure को अच्छी तरह से control में लाने के लिए, आपको regular exercise करनी चाहिए. अब हम जानेंगे कि क्या Pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं M-Lovas Tablet को ले सकती है या नहीं. Pregnant महिलाओं के लिए M-Lovas Tablet का सेवन करना recommended नहीं है, और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी Dr. M-Lovas Tablet को लेने की सलाह तभी देते हैं, जब M-Lovas Tablet का देना बहुत ही जरूरी हो. इसलिए Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को M-Lovas Tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए. और डॉक्टर की सलाह के बिना Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को M-Lovas Tablet को नहीं लेना चाहिए. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका एमलोवास टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं